करहिया मंडी में प्याच की खरिदारी को लेकर खिंशतान जारी व्यापारी और किसान आपस में भिड़े इन दिनों रिवा की करहिया मंडी में अधिकारियों के ना जाने से व्यापारियों और किसानों की आपस में पट्री नहीं खा रही है ब्यापारी हो या किसान दोनों के नजरिय से देखा जाए तो दोनों ही अपनी जगे सही दिखाई देते है ब्यापारियों की माने तो किसान अच्छी प्याज के साथ सड़ी गली प्याज मिला कर ला रहे हैं ऐसे में पूरी प्याज खराब होने की संभावना बनी रहती है। इस तरह से ब्यापारियों को पहले प्याज खरीदने के बाद छटवाने की प्रक्रिया अपनानी पड़ रही है। वहीं किसानों का कहना है कि वो खेट से सीधे प्याज बोरियों में भर कर छटवाने के बाद मंडी लेकर आ रहे हैं। ब्यापारियों की आदत ही होती है हर काम में नुक्स निकालना, सो वो निकाल रहे हैं। ऐसे में इस समस्या को और बढ़ावा मिल रहा है केंडर में किसी भी वरिष रधिकारी के ना होने से। में हमालों करें बाद मैं और बाद में रहे हैं। और गेए तो हुआव प्रसान को परसाद किया लाता है। किसानों वातिकारी कोई यह को इस निरिक्षन करने आता नहीं निरिक्षन करने वाला नहीं है यहां मैपारी अपने अमन लगते हैं किसान तरह बड़ा लिखा नहीं कि हैं आपके माल नौर रोपे जैसे होचाना एकार बोरी सबावी निकल लाव सुए सवेशना एकार बोरी खराब उसको हम चेंट कराने लिए तैया है रहे हैं लेवर रखते हैं जोकें से लखवादिया उसको हम थड़बा भी देंगे । ऐसा नहीं हम माल खराब नहीं देना चाहते हैं हम पिसान अपने इमानदारी से वो नीचे रहता है, चुकि नियम ये है, सची महोदा ने हम लोगों के ये नियम बताया था, कि टेक्टर से माल नीचे आएगा, आप लोग जमीन में दो बोरी, चार बोरी खोलिए, साजापूर नासिक, इंदोर, जलगाओ, महराश्ट, जहाँ जहाँ ये बोलियां होती, उस